गुड आफ्टरनून एवरीवन मैं Dr.Vaibhav Vikash Ruban memorial hospital Patna में Urologist और Kidney Transplant Surgeon के रूप में काम करता हूँ। हम लोग बात करते हैं पेशाब में इन्फेक्शन की, जिसे UTI बोला जाता है। देखा जाता है कि जनरली फीमेल्स में बहुत कॉमन है UTI, <clears throat> खासकर नॉर्मल लेबर के बाद में, सिजेरियन के बाद में UTI होता है। बट इससे घबराना नहीं है, UTI का इलाज भी 100% सक्सेस होता है। बट ये भी दिमाग में रखना है कि जो स्पाइसी फूड्स खाते हैं, जो कार्बोनेटेड ड्रिंक्स जो जैसे कि पेप्सी, कोको कोला ये सब लेते हैं, ये सब UTI के लिए बहुत ख़राब चीज़ें हैं, ये सब अवॉइड करना चाहिए। आप लोगों को UTI से बचने के लिए डाब का पानी, नारियल पानी का सेवन करना चाहिए, फल फ्रूट्स खाने चाहिए, जिसमें कि एप्पल एक बहुत अच्छा फ्रूट माना जाता है। लेमन वाटर पी सकते हैं आप लोग, संतरे का जूस पी सकते हैं, तरबूज खा सकते हैं। ये सब UTI में बहुत कारगर साबित होते हैं और बचाने के लिए भी उपयोगी उपयोगी होते हैं। UTI से भी किडनी डैमेज हो सकता है, इसलिए सही समय पर UTI का इलाज कराना भी बहुत ज़रूरी है। बट UTI के इलाज में आजकल देखा गया है कि धड़ल्ले से लोग धड़ल्ले से गांव में इंजेक्शन पे इंजेक्शन दिए जाते हैं, ढेर सारे इंजेक्शन, पाँच दिन सुबह शाम, सात दिन सुबह शाम, पंद्रह दिन, चौदह दिन ऐसे इंजेक्शन लगाए जाते हैं, जिससे किडनी को खतरा होता है। इसलिए इतने इंजेक्शन भी नहीं लगवाने हैं। सही टाइम पे Urologist से मिलिए, ruban हॉस्पिटल में आके मिलिए, आप लोगों को सही दवाई, सही एंटीबायोटिक बताया जाएगा, जिसका एडिक्वेट डोज है, जो भी डोज है उस डोज में आपको बताया जाएगा। ओवर डोजिंग भी अच्छा नहीं होता है और अगर कम मात्रा में भी दवाई ली जाए तो वो भी अच्छा नहीं होता है।